प्रिया दर्शकों कबरों की और बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें ये बिलकुल फ्री है इससे आपका कोई हर्ज नहीं होगा लेकिन आपकी वज़ा से हमें और हमारे टीम को होसला अवश्य मिलेगा तो चलिए कबरों की और बढ़ते हैं बिहार के जमुई जिले से लगभग सत्तर किलमेटर दूर चकाई थाना अंतरगत सरोन इस्थित प्राचिन सिद्ध माभगवती भधुआ काली मंदिर है जहां एक बार स्रद्धा से माथा टिकने पर माभगवती भगतों के समस्त दुखों को हर लेती है अथवा सभी की मनोका मनोकामनाय पूर्ण करती है मंदिर के पुजारी का कहना है कि यह मंदिर हजारों वर्स पुराना है एवं इस मंदिर का निर्मान बाबुश सिंग प्रलाद ठीकैत के द्वारा करवाया गया था उन्होंने कहा कि इस मंदिर में जो भी स्रद्धालू आते हैं सब की मनोकामना अवश्य पूरी होती है यहां विभिन राजियों जैसे बिहार, जहरकंड, बंगाल, उडिसा, मध्र प्रदेश आधी राजियों से श्रद्धालू अपनी मनुकामना लेकर आते हैं और मन्चाहा फल पाते हैं जानकारी दी गए कि यहां प्रतेक वर्स असाल महिने में वार्सी कुजा होती है इस सवसर पर लाखों की संख्या में श्रद्धालू पहुँचते हैं हलाकि इस मंदिर में आम दिनों में भी श्रद्धालू का ताता लगा रहता है इस मंदिर में शादी विवा मुंडन जैसे अनेको धार्मिक कारे अयुजित किये जाते हैं इस मंदिर के ही समीप एक विशाल तालाब है जहां श्रद्धालू असनान करते हैं और मंदिर में स्रद्धा भाव से पूर्जा अर्चरा करते हैं कुल मिलाकर देखा जाए तो इस मंदिर से लोगों की भरपूरा स्था जुड़ी हुई है सभी अपना मंचा हफल इस मंदिर से पाते हैं आईए आपको भी इस मंदिर का दिदार करवाते हैं स्थारी आए अर्चरा तो इस मंदिर से लाए देखा टरे जाए हैं करूप्टिका है मेरा नाम तपस्थी पांडे ग्राम नारगी पुष्ट शरोन खाना चिटाए जिला जिमुरी के रहने वाले हैं मंदिर में हम लोग पचासों बापुत हैं इस मंदिर में पुजारी अनेक पुजारी हैं चिज़ा और हम लोग सभी की सायता से मंदिर में गुर्मति का सेवा पुजा पाट इसकिस किया जाता है मंदिर हजारों बर्ष पुराना मंदिर है ये बावु प्रलाज सिंट टिकेत के द्वारा बावु प्रलाज सिंट टिकेत के द्वारा के मंदिर का स्थापना हुआ इस मंदिर का नाम प्राचीन नाम इसका पुराना नाम भत्वा काली मंदिर से पसित है और ये मंदिल में जो भी ब्यक्ति आते हैं उन सबों की कामना पूर्ण होती है कहां बहुत दूर गराज से लोग आते हैं बिहार, बंगाल, उरिसा, मदिक देश, हर प्रांट के, हर राजी के लोग आते हैं और भगवती का चुपा ऐसा है जो इस मंदिल में आये हुए व्यक्तियों का कामना को पूर्ण कर देती हैं भगवती